आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार आसूरी कांत्रिपाठी निराला जी के एक बहुत ही सुन्दर कहानी आप सबको सुनाने जा रही हूँ कहानी का नाम है दो घड़े बहुत ही सुन्दर शब्द है एक घड़ा मिट्टी का बना था, दूसरा पीतल का दोनों नदी के किनारे रखे थे इसी समय नदी में बाढ़ आ गई बहाव में दोनों घड़े बहते चले बहुत समय मिट्टी के घड़े ने अपने को पीतल वाले से काफी फांसले पर रखना चाहा पीतल वाले घड़े ने कहा तुम डरों नहीं दोस्त, मैं तुम्हें धक्के ना लगाऊंगा मिट्टी वाले ने जवाब दिया, तुम जान बुछ कर मुझे धक्के ना लगाऊंगे सही है, मगर बहाव की वजह से हम दोनों जरूर टकराएंगे अगर ऐसा हुआ, तो तुम्हारे बचाने पर भी मैं तुम्हारे धक्कों से ना बच सकूँगा और मेरे टुकडे टुकडे हो जाएंगे इसलिए अच्छा है कि हम दोनों अलग अलग रहें जिससे तुम्हारा नुकसान हो रहा हो, उससे अलग ही रहना अच्छा है चाहे वह उस समय के लिए तुम्हारा दोस्त भी क्यों ना हो धन्यवाद, नमस्कार